हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः shiv Coaching Classes पर स्वागत है। और आज काफ़ी महत्वपूर्ण ये आपके लिए इन्फॉर्मेशन है क्लास ट्वेल्थ के सभी बच्चे जो मैथ सब्जेक्ट से हैं और जो mp board से हैं। मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ प्यारे बच्चों, आपका जो एग्जाम है वो आपको पता है कि जो मैथ का एग्जाम है वो तीन मार्च का है और आज है तीन फरवरी, मतलब आपके पास मिनिमम पच्चीस दिन पूरे के पूरे हैं। अब पच्चीस दिन में आपको एक ऐसा स्ट्रेटजी बनाने में जा रहा हूं ताकि आप लोगों का लगभग सौ में से, प्यारे बच्चों मेरा टास्क ये है कि सौ में से लगभग आप अस्सी नंबर फिर भी अच्छे तरीके से ले आएं। अब इस अस्सी अंक लाने के लिए आपके लिए मैं एक सौ प्रश्नों का सीरीज चालू करने वाला हूं। यदि आपका रिस्पांस अच्छा रहा, आप लोगों का राय अच्छा रहा, देखिए शाम को वीडियो आया करेगा नौ या दस बजे रात या कि आठ बजे, ऐसा कुछ करके मैं फिक्स कर दिया करूंगा। आपको डेली एक वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा, हो सकता है पांच क्वेश्चन, छह क्वेश्चन, डेली क्वेश्चन। अब देखिए ऐसे सेलेक्टेड क्वेश्चन रहेंगे, कोई डेफिनेट रहेगा, रहेगा कि कौन सा चैप्टर का रहेगा, बस हमारा टास्क रहेगा कि आज के पांच क्वेश्चन, और मैं मुख्य रूप से पीछे से शुरू करूंगा, जैसे प्रायिकता का पहले कराऊंगा, इसके बाद आपका जो भी पीछे से चैप्टर है mp board के लिए प्रॉपर मैं बता रहा हूं, अदर स्टेट के बच्चों के लिए ये केवल जानकारी या नॉलेज के लिए रहेगा, बाकी तो टास्क हमारा जो है annual exam mp board का, तो हमारा सौ क्वेश्चन का सीरीज होगा। ये आप लोगों का आ, कमेंट डिसाइड करेगा, आप लोगों का जो भी लाइक है वो डिसाइड करेगा कि हम कब तक इस वीडियो को प्रोवाइड कर रहे हैं। क्योंकि प्यारे बच्चों यदि आप इस वीडियो को शेयर कर रहे हैं, ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को जोड़ रहे हैं, तो यदि आपका रिस्पांस अच्छा रहा तो हमें भी ऐसा लगता है कि हम आपके लिए कुछ कर पाएं, हम आपके लिए कुछ मेहनत करें। यदि आपका रिस्पांस गंदा रहता है, अच्छा लाइक्स नहीं आते या कमेंट आपके अच्छे नहीं रहते, तो हम हम भी एक डीमोटिवेशन हो जाते हैं, मतलब डीमोटिवेट हो जाते हैं और हमारा भी मन नहीं करता बने, क्योंकि एक एक घंटे का लेक्चर देना कोई कम नहीं होता पर बच्चों, बहुत मेहनत लगता है यार। तो इसलिए आप लोगों का रिस्पांस अच्छा रहा, आप लोग शेयर जरूर करेंगे, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि सबको इन्फॉर्मेशन हो। तीन मार्च का टारगेट हमारा, और तीन मार्च के पहले हम सौ प्रश्नों का संग्रह करेंगे mp board के सभी बच्चों के लिए। और सौ प्रश्न में से मैं गारंटेड कहता हूं, ऐसा नहीं है प्यारे बच्चों की आपकी अस्सी अंक ना आए, इसमें आपके ऑब्जेक्टिव भी सम्मिलित रहेंगे। बीच बीच में बीस बीस प्रश्नों के ऑब्जेक्टिव का संग्रह कराया जाएगा, जैसे पच्चीस ऑब्जेक्टिव करा देंगे बीच बीच में, हो सकता है एक दिन में दो दो क्लास आ जाए, तो आपको एक अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा। सौ मतलब क्वेश्चन कराना मतलब बीस वीडियो आपको देना पड़ेगा। ये पच्चीस दिन का टास्क है, तो एक दिन में एक वीडियो भी आ सकता है, दो वीडियो भी आ सकता है। तो आप लोग प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, और जितना भी मैथ का सोल्यूशन होगा उसको मैं भेजूंगा टेलीग्राम में। हाँ, टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे दूंगा, वहां से आप Telygram Channel ज्वाइन कर लेना। क्योंकि बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर व्हाट्सअप आप बनाइए, व्हाट्सअप ग्रुप में शेयर कीजिए, तो ये संभव नहीं है अभी, क्योंकि बहुत सारे बच्चे व्हाट्सअप में नहीं जुड़ पाते। मिनिमम कितने बच्चे जुड़ते हैं? दो सौ छप्पन। दो सौ छप्पन हमारा टास्क नहीं है। हम ये सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हमारे साथ जुड़ें और अभी जो आपका तीन मार्च का एग्जाम है, है ना, मैथ का, तो मैथ में आप अच्छे अंक, अच्छा स्कोर कर पाएँ। तो कैसा रहेगा आप लोग प्लीज बताइएगा, आपका टास्क क्या है। mp board के सभी बच्चे शेयर करिएगा, जैसा भी रहेगा हम आपके लिए तुरंत वीडियो आपके लिए बनाएंगे। कल हमारा रहेगा चार फरवरी, चार फरवरी से निरंतर आपके लिए वीडियो बनाना शुरू कर दूंगा मैथ का टास्क। और रहा प्यारे बच्चों फिजिक्स केमिस्ट्री, तो फिजिक्स केमिस्ट्री ऑलरेडी मैं टॉप टेन क्वेश्चन का सीरीज चालू किया था, जिसमें मैं पांच पांच वीडियो बना दिया। ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन के भी मैंने एक सीरीज चालू की जिसमें आपको ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन दे दिया, जो कि आप लोग तैयार कर लें। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का प्लेलिस्ट है। इंग्लिश में ज़्यादा वीडियो मैं नहीं दे पाऊंगा, लेकिन कुछ ग्रामर पोर्शन का वीडियो दे रहा हूं। जैसे आज ही मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिया है, आप लोग जाकर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में देखें। हिंदी के भी लगातार वीडियो दे रहा हूं, ग्रामर पोर्शन के ऐसे कैसे लिखना है आपको, है ना, या कि आवेदन पत्र कैसे लिखना है, आपके पास पैराग्राफ आ गया कैसे लिखना है, ये सब चीज़ों पर मैं चर्चा कर रहा हूं। तो प्लीज़ आप इस चैनल पर यदि पहली बार आ रहे हैं, पहली बार आ रहे हैं, यदि आप ट्वेल्थ क्लास में हैं, mp board के हैं, तो आप लोग अच्छे से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लो, ताकि आप लोगों का Annual exam अच्छे तरीके से जाए। ऐसे बच्चा जो अभी तक कुछ नहीं पढ़े, लेकिन बीस दिन में ऐसा स्ट्रेटजी आप बना सकते हैं कि आप अच्छा अंक स्कोर कर सकते हैं। आप साठ से सत्तर परसेंट तो यूं आसानी से चुटकी बजाते आपके आ जाएंगे। बस आपको बीस दिन या जो आपके पास पंद्रह दिन बचे हैं, आपको रात दिन मेहनत करना है। अब आपके पास कुछ वक्त नहीं है, इस समय शादी का भी माहौल बहुत ज्यादा है, लेकिन प्यारे बच्चों प्लीज सब कुछ छोड़ दो यार, फिर भी आपके पास अभी दस दिन का समय बच रहा है, दस दिन में आप बहुत कुछ कर सकते हो। हाँ, आप इंटरटेनमेंट मत करो, थोड़ा सा छोड़ दो आप अपने जिंदगी के लिए, क्योंकि वो जो एक बार रिजल्ट में अंक चढ़ जाएगा ना, जिंदगी भर के लिए रहेगा। कभी भी आप कहीं भी उस रिजल्ट को दिखाएंगे, यदि आपकी सेवेंटी परसेंट है तो जिंदगी तक सेवेंटी परसेंट है। हो सकता है आपके इस मेहनत से हो जाए एट्टी परसेंट आ जाए, मतलब अस्सी परसेंट आ जाए, तो आपके वो अस्सी परसेंट हमेशा के लिए रहेगा। तो आप खुश भी रहोगे जब आपका अच्छा रिजल्ट रहेगा, जब आप कहीं जाओगे तो अच्छा रिजल्ट दिखाने में कभी-कभी रिजल्ट के दो दो अंक से मेरिट से आप पीछे हो जाते हैं। तो इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि आप लोग अभी दस दिन में ऐसा मेहनत कर पाओ कि आपका यदि टारगेट पचासी है तो आपका नब्बे परसेंट आ जाए, आपका यदि अस्सी है तो पचासी आ जाए, पांच परसेंट आप इंक्रीज कर सकते हो इस दस से पंद्रह दिन में। लेकिन वो कब, जब आप अच्छे तरीके से मेहनत करो। आप अभी कितना टास्क बनाते आ रहे हो उससे आप पांच परसेंट इंक्रीज कर पाओगे यदि आप हमारे साथ जुड़े रहोगे, हमारे साथ पढ़ोगे तो। तो आप लोग प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और बार बार मैं कहना चाहता हूं, क्योंकि इन पंद्रह से बीस दिन में आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। नोटिफिकेशन नहीं आ पाता, लेकिन शाम को एक बार जरूर चेक कर लिया करो, सारे वीडियो को एक बार देख लिया करो। पांच से छह वीडियो रेगुलर आपके लिए इस चैनल में इस समय प्रोवाइड कर रहा हूं ताकि आप लोगों का प्रॉपर रूप से विधिवत तैयारी हो सके। बस यही इंफॉर्मेशन देने के लिए इस वीडियो को मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं। प्लीज आप लोग सपोर्ट करें और खुद के ज्ञान को इंक्रीज करें, है ना। और मैं एक चीज और कहना चाहता हूं कि दोस्तों को जितना आप जोड़ेंगे उतना ही ज्यादा मैं आपके लिए वीडियो शेयर करूंगा, mp board के सभी बच्चे। तो और फेक न्यूज पर ध्यान ना देते हुए अपनी पढ़ाई पर फोकस रखें, क्योंकि फेक न्यूज बहुत ज्यादा आता है। फेक न्यूज का मतलब ये हो जाता है कि कुछ लोग तो खुद के थोड़े से इनकम के लिए फेक न्यूज बनाते हैं। मैं फेक न्यूज इसलिए नहीं बताता प्यारे बच्चों क्योंकि आप विचलित ना हो, बल्कि आप एक मोटिवेट हो और अच्छे तरीके से पढ़ाई करें, क्योंकि फेक न्यूज नहीं है। आज भी हंड्रेड परसेंट प्रूव कर दिया गया है। आज भी Twitter के द्वारा Twitter में ऑफिशियल ट्वीट किया गया है कि विगत जो आपका टाइम टेबल है उसी के आधार पर आपका पेपर लिया जाएगा। इसलिए प्लीज आप अपना अपना डिस्टर्ब ना करें और बेहतर रूप से पढ़ाई करें प्रॉपर रूप से। चलिए बच्चों, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।